Hello friends, welcome to the Nova Classes. Let's make learning easier. So बच्चों, आज मैं HISTORY MAP WORK class tenth के साथ आया हूँ, जो आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है और बहुत ही छोटा कंटेंट है। इसमें आपको दो मार्क्स आएँगे। जो हिस्ट्री का आपका जो सिलेबस है उसमें आपको टू मार्क्स आने वाले हैं और बहुत ही इजी कंटेंट है जो आप मात्र कुछ सेकंड में ही आप चीज़ों को सीख लेंगे। तो जो चीज़ें आसान हैं, क्योंकि एग्ज़ाम अब आ रहे हैं, डेट शीट भी आ चुकी है, तो अब क्या करना है, आपको सारी चीज़ें फिक्स करनी है। जैसे मैप वर्क अगर आपका फाइव मार्क्स का है तो इसको फिक्स कर देना है, इसमें कोई भी क्वेश्चन मार्क नहीं रहना चाहिए, क्योंकि बहुत ही सिंपल और बहुत ही लेस कंटेंट है आपके मैप वर्क में। तो आज हम डिस्कस करेंगे HISTORY MAP WORK, जिसमें दो मार्क्स के आपके क्वेश्चन आएँगे। तो हमें करना क्या है कि जो भी हम क्वेश्चन देखेंगे, जो भी हम चीज़ें देखेंगे, उसके बाद उसका एक प्रैक्टिस करेंगे। तो वीडियोस को ध्यान से देखना, उसके बाद हम एक प्रैक्टिस स्लाइड भी रखे हुए हैं जिसके थ्रू आप खुद प्रैक्टिस कर सकते हो। तो चलो वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो वीडियो में सबसे पहले हमने डिस्कस किया है कि हमें सभी स्टेट और उनकी जो लोकेशन है उनके बारे में हमें पता होना चाहिए। अगर स्टेट और लोकेशन हमें पता होगी तो हम आसानी से कर सकते हैं। इसलिए मैंने एक ब्लैंक मैप लिया है और एक आपका यहाँ पे करंट मैप जो आपको दिया है। तो करना क्या है कि हम टॉप से स्टार्ट करेंगे। तो अगर टॉप से स्टार्ट करें तो अगर ये एरिया देखा जाए तो ये एरिया कौन सा कहलाता है, लद्दाख कहलाता है। ठीक, इसके नीचे आप आओगे इधर साइड में तो ये कौन सा हमारा एरिया है, जम्मू एंड कश्मीर। तो जम्मू एंड कश्मीर और लद्दाख ये टॉप में है। हालाँकि इसमें आपको हिस्ट्री में उतनी कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन हमें ये जानना बहुत ज़रूरी है क्योंकि जियोग्राफी का मैप अगर हम डिस्कस करेंगे तो हमें उनकी लोकेशन पता होना चाहिए। तो टॉप के जो दो हैं वो क्या है हमारे, लद्दाख है और ये जम्मू एंड कश्मीर। और इधर का जो एरिया है वो क्या है, पीओके है, ओके, पाकिस्तान अधिकृत कश्मीर। अब नीचे हम थोड़ा सा जाएँ तो ये हमारा कौन सा है, हिमाचल प्रदेश है। तो हिमाचल प्रदेश आप यहाँ पे है और इधर आप आओगे तो ये हमारा कौन सा है, पंजाब। ओके, पंजाब से नीचे आओगे जो एरिया के अकॉर्डिंग सबसे बड़ा स्टेट है वो कौन है हमारा, राजस्थान। तो ये आपका राजस्थान हो गया। राजस्थान से नीचे आओगे तो ये हमारा क्या है, गुजरात। और गुजरात बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें हिस्ट्री में गुजरात से रिलेटेड बहुत सारी चीजें आएँगी। इसके बाद उससे नीचे आओगे तो ये हमारा है महाराष्ट्र है, ओके, जिसको मुंबई भी कहा जाता है, यहाँ पे है। इसके नीचे आओगे तो ये क्या है हमारा गोवा है, जो पहले पुर्तगीज के अंडर में था। इसके नीचे आप आओगे तो ये हमारा कौन सा स्टेट है, कर्नाटका, जहाँ पे बेंगलुरु है, जिसको सिलिकॉन वैली के नाम से भी जाना जाता है। तो ये क्या है हमारा कर्नाटका, ओके। फिर उसके नीचे आओगे तो ये केरला है। केरला क्यों फेमस है, क्योंकि यहाँ की जो लिटरेसी रेट है वो कितना है, हंड्रेड परसेंटेज है। और उससे नीचे यहाँ पे आ जाओ और ये तमिलनाडु भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि कांग्रेस के सेशन इस स्टेट में भी हुआ था कांग्रेस का सेशन। तो ये तमिलनाडु भी आपको याद करने का बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसके बाद आप जाओगे तो ये आंध्र प्रदेश है, ओके। और आंध्र प्रदेश से जो अलग हुआ था वो कौन था? तेलंगाना। ये क्या है हमारा? तेलंगाना है। तेलंगाना से और थोड़ा सा ऊपर जाओगे तो आपको पता ही है भुवनेश्वर कुमार, अर्थात ये उड़ीसा है। आप यहाँ पे रहोगे उड़ीसा। और ये जो तीन राज्य हैं, बिहार, यहाँ पे आपका क्या है? बिहार, ये झारखंड और ये आपका छत्तीसगढ़, ठीक है। ये तीन आपका सीक्वेंस में है, बिहार, झारखंड और छत्तीसगढ़। और आपको पता ही है ये बीच में है तो ये क्या हो जाएगा हमारा? मध्य प्रदेश। और ये देखो टाइगर जैसा बना हुआ है, ये हमारा कौन सा है? वेस्ट बंगाल। वेस्ट बंगाल इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि हमारा कलकत्ता में भी हमारा कांग्रेस का सेशन हुआ था, ओके। और इसके पास ये जाएँ, यूपी भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और यूपी से थोड़ा सा ऊपर जाओगे तो ये क्या है हमारा? उत्तराखंड, ओके, जिसको यूके भी लिख सकते हैं हम। और अब ये सेवन सिस्टर हैं, इन सेवन सिस्टर को समझना हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये ऊपर आप जाओगे तो ये क्या है हमारा? सिक्किम है, ठीक है। और ये हमारा क्या है? सिक्किम है। और ये ऊपर है, सबसे ऊपर आंचल के रूप में है, तो आप कह सकते हो कि ये अरुणाचल प्रदेश है। क्या है ये? अरुणाचल प्रदेश है। अरुणाचल प्रदेश से थोड़ा सा नीचे आओगे तो ये हमारा क्या है? नागालैंड है। क्या है ये? नागालैंड है। और नागालैंड से थोड़ा सा नीचे आओगे तो ये क्या है? मणिपुर है। तो ये थोड़ी चीजें, थोड़ी थोड़ी चीजें हैं, इसको आप दिमाग में बैठा रखोगे तो आपके लिए बहुत ही फायदेमंद होगा। नागालैंड, उसके नीचे थोड़ा सा मणिपुर, और मणिपुर से ये क्या है हमारा? मिजोरम है। क्या है ये? मिजोरम है। मिजोरम के बगल में आप जाओगे तो थोड़ा सा ये क्या है? त्रिपुरा, बहुत छोटा राज्य है त्रिपुरा, ठीक है। और त्रिपुरा से थोड़ा सा ऊपर जाओगे तो मेघालय। क्यों फेमस है मेघालय? क्योंकि यहाँ पे बारिश बहुत ज्यादा होती है। और ये जो बीच में है वो कौन सा है? आसाम, ठीक। तो वन हॉर्न राइनासोर्स आसाम में है। तो ये कुछ हमारे 28 स्टेट्स हैं। अगर टोटल स्टेट की बात करें तो 28 स्टेट है और 8 यूनियन टेरिटरीज है, जिनको आपको दिमाग में बैठाना बहुत जरूरी है। इसके बाद ये भी कभी कंफ्यूजन होता है, इस साइड आप देखोगे तो इस साइड हमारा क्या है? अंडमान एंड निकोबार आइलैंड है। और अगर हम इस समय इस साइड देखें तो इस साइड क्या है हमारा? लक्षद्वीप आइलैंड है, ओके। और ये जो है वो हमारा अरेबियन सी है और ये हमारा क्या है? बे ऑफ बंगाल है, ओके। यहाँ पे आप देखोगे तो दादरा नगर हवेली ये है। तो ये कुछ 28 स्टेट हैं और 8 यूनियन टेरिटरीज है। इसको आप एक बार दिमाग में बैठा लो कि कौन सा स्टेट हमारा कहाँ पे है। चलो हम नेक्स्ट स्लाइड देते हैं आपके प्रैक्टिकल के लिए है। तो क्या मैं कोई आपसे एक स्टेट पूछूँ तो <clears throat> क्या आप मुझे बता सकते हो कि ये, ये कौन सा स्टेट है? ओके, आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं ये कौन सा स्टेट है हमारा? यूपी है। अच्छा, आप ये बता सकते हो ये कौन सा स्टेट है? आंसर दो।
यस, ये कौन सा है हमारा? वेस्ट बंगाल है। क्या आप बता सकते हो ये कौन सा स्टेट है? तो आप बता सकते हो यस, ये क्या है हमारा? गुजरात है। अब क्या आप ये बता सकते हो ये कौन सा स्टेट है? तो ये क्या है हमारा? महाराष्ट्र है। कौन सा स्टेट है? महाराष्ट्र है। ओके, अगर आपसे कोई ये पूछे ये कौन सा स्टेट है, तो आप बता सकते हो ये कौन सा है? तमिलनाडु है। कौन सा है? तमिलनाडु। ओके, तो ये कौन सा स्टेट है आप बताओ? ये एमपी है। ये कौन सा स्टेट है? राजस्थान है। ओके, तो कुछ ऐसे स्टेट्स हैं, ये उत्तर प्रदेश हो गया, ये कौन सा स्टेट है? बिहार हो गया। तीन स्टेट बताया था ना, बिहार, झारखंड और कौन सा स्टेट? छत्तीसगढ़। ओके, ये कौन सा स्टेट है? लद्दाख हो गया। ये कौन सा है? जम्मू एंड कश्मीर है। ये कौन सा है? हिमाचल प्रदेश। ये कौन सा है? आपका पंजाब। ओके, ये कौन सा स्टेट है? हरियाणा। और ये छोटा सा आपका दिल्ली। और ये कौन सा है? यूके, उत्तराखंड। ओके, तो इस तरह से आपको सभी स्टेट को ध्यान में रखना है। तो जो इम्पोर्टेंट स्टेट है, उन इम्पोर्टेंट स्टेट की अगर हम बात करें तो इम्पोर्टेंट स्टेट में आप देख लेना कि ये ये स्टेट आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला ये एरिया, बिहार का एरिया, उत्तर प्रदेश का एरिया, गुजरात का एरिया तो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, और ये तमिलनाडु का एरिया। ओके, तो हिस्ट्री में जो मेन मेन इंपॉर्टेंट है, ये आपका मुंबई के लिए भी आ सकता है। ठीक है, तो ये जो मैंने येलो कलर से डार्क किया है, ये एरिया बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपको दिमाग में बैठा लेना है, क्योंकि जो क्वेश्चन होंगे आपके इसी जगह से बनेंगे, तो आपको और इर्द गिर्द कहीं भागना नहीं है। चलो हम आगे चलते हैं। तो ये पहला मैप एक्सरसाइज है और हम बात करेंगे नेशनलिज्म इन इंडिया चैप्टर का, और इसमें हम तीन नेशनल कांग्रेस सेशन, केवल तीन ही आपको देखने हैं। तो जो पहला कांग्रेस सेशन है वो कलकत्ता का सेशन है। अब आपको इसमें याद क्या करना है, आपको याद करना है प्लेस का नाम और ईयर। तो अगर आपसे पूछे कि सितंबर 1920 में कौन सा सेशन हुआ था, तो कलकत्ता। अगर हम कलकत्ता की बात करें तो वो कौन सा है? वेस्ट बंगाल है। दिमाग में बैठा रहना, कलकत्ता कहाँ पे है? वेस्ट बंगाल में है। दूसरा जो सेशन है वो कौन सा है? हमारा नागपुर हुआ था, ये भी दिसंबर। अब ये दिसंबर और सितंबर दोनों में कंफ्यूजन आपको होना चाहिए होगा। तो आप करना क्या कि आप इसको रिमाइंड कर लेना, जब तक आप रिमाइंड नहीं करोगे तब तक आपके लिए प्रॉब्लम हो जाएगी। तो कलकत्ता सेशन कब हुआ था? 1920 में। और जो नागपुर सेशन हुआ था वो दिसंबर में हुआ था। ओके, तो नागपुर कहाँ पे है? ये महाराष्ट्र में है। तो आप नागपुर को महाराष्ट्र में लोकेट कर सकते हो। तो ये आपका नागपुर है। इसके साथ साथ मद्रास कब हुआ था? 1927 में। और ये मद्रास आपका कहाँ है? तमिलनाडु में। तो ये तीन बेसिक क्वेश्चन है, वो भी किसके हैं? इंडियन नेशनल कांग्रेस सेशन के। तो इंडियन नेशनल कांग्रेस की अगर हम बात करें तो इंडियन नेशनल कांग्रेस जो है वो उसकी स्थापना हुई थी कब? उसकी जो स्थापना हुई थी वो 1885 में हुई थी। किसके द्वारा हुई थी? ए ओ ह्यूम द्वारा हुई थी। क्यों हुई थी? क्योंकि यहाँ पे इंडिया के लोगों ने क्या किया, उनको इंडिपेंडेंसी चाहिए चाह रही थी, उनको आज़ादी चाह रही थी, उनको इक्वालिटी चाह रही थी, उनको डिग्निटी और सेल्फ रिस्पेक्ट चाह रहा था। तो इसीलिए ए ओ ह्यूम मिल करके करीब सेवेंटी फाइव के अप्रॉक्स डेलीगेट्स मिल करके इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना करते हैं। तो ये अलग-अलग सेशन हुए हैं और उन अलग-अलग सेशन का हमें डिटेल जानना है कि आखिर वो है कहाँ। ओके, तो तीनों ये सेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट है और एक बार आप ध्यान से देख लो, क्योंकि मैं इसके बाद आपको एक एक्सरसाइज दूँगा जिसमें आपको ये करना होगा। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं। चलो अब बताओ बेटा, अगर हमें बताना है कलकत्ता सेशन, कलकत्ता सितंबर 1920 में हुआ, तो कलकत्ता कहाँ पे है? ये आपका कलकत्ता हो गया। नागपुर सेशन कहाँ है? नागपुर सेशन अगर अब हम बात करें तो नागपुर सेशन आप देख सकते हो, नागपुर यानी कहाँ पे है? महाराष्ट्र में, तो इस एरिया में आपका नागपुर हो जाएगा। मद्रास कहाँ पे है? तो मद्रास आपका तमिलनाडु में है, तो इस एरिया में मद्रास हो गया। तो इस तरह से आपको ध्यान देना है। फिर से मैं आपको पीछे से दिखा देता हूँ, ये देख रहे हो ना कौन कौन सा एरिया है, ये मद्रास का एरिया, ये नागपुर का एरिया और ये कलकत्ता का एरिया। तो ये तीनों चीजें आप यहाँ पे दिमाग में बैठा लो कि हमें कहाँ लोकेट करना है। क्लियर? तो एक बार फिर से हम लोग देख लेते हैं। ये मैं थोड़ा सा आपको स्मॉल मार्क बना दे रहा हूँ, ठीक है। ये आपका क्या हो गया, ये तमिलनाडु में कौन सा है, मद्रास का हो गया। यहाँ आप क्या लिख सकते हो, मद्रास 1920, 1927, सॉरी थोड़ा सा ठीक से लिख दूं इसको, मद्रास 1927, मद्रास 1927 को ये हुआ था। और अगर इसकी बात की जाए तो ये क्या है, वेस्ट बंगाल यानी कलकत्ता, ठीक है। ये क्या है हमारा कलकत्ता है। कलकत्ता का कब हुआ था, सितंबर 1920 में। ओके, इसके बाद अगर हम बात करें ये हमारा कहाँ पे है, महाराष्ट्र है, तो महाराष्ट्र में कब हुआ था, नागपुर सेशन हुआ था, तो नागपुर हम यहाँ देख सकते हैं, ठीक है, नागपुर का ये एरिया। तो तीनों हमने प्रैक्टिकल कर लिया। चलो अब हम नेक्स्ट देखते हैं। तो नेक्स्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये नेक्स्ट जो है वो हमारा important centre of Indian national movement. तो इंडियन नेशनल मूवमेंट के जो जो भी इंपॉर्टेंट सेंटर है उनके बारे में है। तो सबसे पहले हम बात करें हैं जो हमारा चंपारण बिहार है, चंपारण बिहार। तो चंपारण बिहार क्यों फेमस है, क्यों क्या हुआ था, तो ये ईयर की बात है 1917 की। तो जो मूवमेंट हुआ था वो इंडिगो प्लांटर्स के लिए हुआ था। किसके लिए? इंडिगो प्लांटर्स के लिए हुआ था। और ये इसलिए हुआ था कि आ, ये ऑप्रेसिव ऑपरेसिव प्लांटिंग के लिए किया गया था। ऑपरेसिव प्लांटिंग का मतलब क्या हुआ था कि ब्रिटिशर्स इंडिया वालों को, इंडियन पीसेंट को फोर्स कर रहे थे कि आप इंडिगो की खेती करो। तो उसके लिए महात्मा गांधी ने सत्याग्रह मूवमेंट स्टार्ट किया चंपारण बिहार में। तो अगर हम चंपारण बिहार की बात करें तो बिहार आपको पता ही है कि कहाँ है। अगर हम बिहार की बात करें तो बिहार आपका ये एरिया है। तो ध्यान देना कि बिहार के थोड़ा सा टॉप मोस्ट पे आपका ये चंपारण मूवमेंट है। ओके, जो चंपारण इंडिगो मूवमेंट है वो बिहार के आपके थोड़ा सा अप में है। ठीक है, तो पहला चंपारण बिहार आपके लिए पूरा हो गया। ठीक है, अगर हम दूसरा अगर बात करें चंपारण बिहार के बाद में, तो दूसरा जो मूवमेंट है वो है खेड़ा, खेड़ा गुजरात। ये पीसेंट सत्याग्रह हुआ था। इसमें क्या हुआ था कि क्रॉप फेल्योर हो चुकी थी, क्रॉप फेल हो चुकी थी, लेकिन ब्रिटिशर्स पीसेंट के ऊपर ज़्यादा टैक्स अप्लाई कर रहे थे। तो ये खेड़ा गुजरात, ये भी आपका 1917 में ही हुआ था। तो अब गुजरात की बात है तो ये हमारा गुजरात है और ये जो एरिया है, ठीक, ये हमारा कौन सा है, खेड़ा गुजरात का एरिया है। ओके, तो इसको आप दिमाग में बैठा लो, ये हमारा एरिया कौन सा है, खेड़ा गुजरात। इसके बाद अगर हम बात करें और नेक्स्ट की, तो नेक्स्ट है हमारा कौन सा है, अहमदाबाद कॉटन मिल। ये तीन मूवमेंट, सत्याग्रह मूवमेंट हुए थे जो महात्मा गांधी द्वारा चलाए गए थे 1917, 1917 और 1918 में। तो अहमदाबाद, ये अहमदाबाद भी कहाँ पे है, गुजरात में है। तो आप ये देख सकते हो कि ये थोड़ा सा उसके जस्ट बगल में है। ये जो अहमदाबाद गुजरात है वो आपका उसका थोड़ा सा उसके बगल में है। इसके बाद नेक्स्ट आता है आपका डांडी मार्च। तो जो डांडी मार्च है वो आप देख सकते हो कि ये भी गुजरात में है। तो डांडी मार्च कहाँ स्टार्ट हुआ था, अगर हम डांडी मार्च की बात करें तो जो डांडी मार्च स्टार्ट हुआ था, जो डांडी मार्च था वो स्टार्ट हुआ था 12 मार्च 1930 को। ओके, कहाँ पे, नवसारी डिस्ट्रिक्ट। नवसारी जो ये है डिस्ट्रिक्ट, ये गुजरात में है। तो वहीं से नवसारी डिस्ट्रिक्ट से 12 मार्च को स्टार्ट हुआ था और ये 6 अप्रैल 1930 को जो सॉल्ट लॉ है उसको ब्रेक किया गया था। किसको? सॉल्ट लॉ को ब्रेक किया गया था। किसके द्वारा? महात्मा गांधी द्वारा। ठीक है, और ये एक तरह से कह सकते हैं कि एक नॉन कॉपरेशन मूवमेंट या हम सिविल डिसोबीडियंस, सॉरी इसको हम बोलते हैं civil disobedience, disobedience movement, obedient, obedient movement.
ओके, तो सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट के नाम से भी इसको जाना जाता है। और ये छः बारह मार्च 1930 को स्टार्ट हुआ था और कब खत्म हुआ था? 6 अप्रैल 1930 को। तो ये आपका यहीं पे है, इसको आप ध्यान में रख लो। जो इनका एग्जैक्ट लोकेशन है वो कौन सा है आप यहाँ पे देख सकते हो, इनकी एग्जैक्ट लोकेशन ये रही आपका, ठीक है, ये दांडी मार्च है। ओके, तो ये पाँच इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो आपको समझने हैं। ओके, इसके बाद हम प्रैक्टिस करेंगे, आइए देखते हैं। तो चलो सबसे पहले जो प्रैक्टिस अगर करनी होगी तो हमें बात करनी है किसकी, हमें बात करनी है चंपारण बिहार। तो बिहार स्टेट कहाँ है? ये यूपी है और ये बिहार है, तो यहाँ पे हमारा कौन सा है? चंपारण हो गया। इसके बाद खेड़ा गुजरात पीसेंट सत्याग्रह, तो खेड़ा गुजरात आपका यहाँ पे हो गया। ओके, इसके बगल में अहमदाबाद कॉटन मिल वर्कर, तो ये भी आपका अहमदाबाद यहाँ पे हो गया। इसके बाद अमृतसर पंजाब जलियांवाला बाग, सॉरी जलियांवाला बाग तो हमने आपको बताया ही नहीं, और यहाँ पे ये जलियांवाला बाग आपका जो अमृतसर पंजाब में हुआ, कहाँ पे हुआ? अमृतसर पंजाब में, तो ये आपका यहाँ पे है। ओके, तो आप देख सकते हो ये पूरा पंजाब के थोड़ा सा ऊपर है। ओके, तो अगर हम क्वेश्चन में देखें तो ये क्या है? अमृतसर पंजाब, तो अमृतसर पंजाब ये यहाँ पे आपको कर देना है। इसके बाद दांडी मार्च कहाँ पे हुआ? तो आपको पता ही है ये कहाँ पे है, गुजरात के नवसारी डिस्ट्रिक्ट में। ओके, तो ये कुछ चीजें हैं आपको दिमाग में बैठा लेना है। ओके, तो ये कौन सा है, अगर हम ये बात करें तो ये है अमृतसर का जलियांवाला बाग। ओके, जलियांवाला बाग मूवमेंट है आपका, ठीक है। इसके बाद ये जो है ये क्या है हमारा, ये फर्स्ट है आपका चंपारण बिहार। क्या है? चंपारण बिहार। तो इस तरह से आपको चीजें करनी है, ठीक है। तो ये पाँच आपने प्रैक्टिस कर लिया, ठीक है। तो ये देखो एग्जाम में इस तरह से क्वेश्चन आते हैं। तो क्वेश्चन क्या दिया है, पहले ध्यान से क्वेश्चन को देख लो। क्वेश्चन दिया है आपका, क्वेश्चन दिया है कि आ, आपको बताना है कि two place A and B have been marked on the given political outline map on page number, identify this place. तो आपको मैप में ए और बी दे दिया रहेगा। तो देखो, in the places where the Indian National Congress session held was in 1927। तो 1927 में जो सेशन हुआ था वो कौन सा हुआ था? मद्रास का सेशन हुआ था। मैं आपको यहाँ पीछे दिखाना चाहूंगा, आप यहाँ देख लो कि जो 1927 को हुआ था वो कौन सा सेशन हुआ था, यहाँ मद्रास का सेशन हुआ था, ठीक है। तो यहाँ पे आपको पॉइंट ए मार्क कर देगा और आपको पॉइंट ए मार्क कर देगा, उसके अकॉर्डिंग आपको बताना है। इसके बाद The places where the Gandhi ji organise satyagraha for the indigo planter. अब इंडिगो प्लांटर, इंडिगो प्लांटर मतलब आपका कौन सा हो गया? बिहार चंपारण, क्योंकि चंपारण में ही ना, तो ये चंपारण बिहार। अगर आपने इस तरह से लोकेट कर दिया और आपने यहाँ पे लिख दिया कि ये जो है वो किस लिए है, ये हो गया Indian National Congress session, INC, या हम इसको कह सकते हैं Indian National Congress session, Indian National Congress session 1927। तो ये कहाँ हुआ था? मद्रास में हुआ था। कहाँ हुआ था? मद्रास में, ठीक है। इसके बाद क्या है, Gandhi ji organise satyagraha for the power, तो ये कहाँ है? चंपारण बिहार। ये कहाँ है? चंपारण बिहार। तो बहुत ही आसान है, आप इसको आसानी से प्रैक्टिस कर सकते हो। तो इस तरह से आपका हिस्ट्री में क्वेश्चन आएगा। ओके, सो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलना। सो थैंक यू, और जल्द ही मिलते हैं ज्योग्राफी के मैप वर्क में। So thank you.